क्या ये सच है एसे नहीं हो सकता मेरा दिल मां मिर रहा है उसने बुला कि नहीं नहीं ज्यादा इमोशनल होने की जरुवत नहीं है तुमको पता है ना यहाँ पर यह सब नौर्टन की चलती रहती है मैं大丈夫 हो गई मैं भावुक हूं मैं इमोशनल हूं तो मैंने call कि आपनी बेहन या मैं कोई वीडियो बनाओ, क्या करूँ मैं, उसने बुला कुछ मत करो, शांत रहो, ऐसे नहीं मैं शांत नहीं रह सकती, यह बहुत बड़ी बात है मेरे लिए, उसने बुला क्या तुमने उसकी डेट बॉड़ी की फोटो देखी, नहीं देखी न, तो क्यों मान रही हो कि उसका निधान हो गया, ऐसे डरे, न्यूस चैनल दिखा रहे हैं कि पूनम पांडी का निधान हो गया है, और यह जूटी ख़बर कैसे हो सकती है, और ऐसा कहा ज़्यादा है कि पूनम पांडी की बहन ने यह ख़बर दी है मीडिया को, तो परिवार वाले जूट क्यों बोल पर रखा, अपने प्रोड्यूसर से कहा कि सर प्लीज, मुझे मांसिक तनाव हो गया है, प्लीज, आप मुझे कुछ दिर के लिए छोड़ दीजे, मैम कल देखा गया है कि ख़बर होने के बाद सब फोन सूच अप कर दिया, परिवार वाले से लिए कि हर लोग ने सूच प्रमोशन करने के नया तरीका लोगों ने ढूना, बरेवे नीज चैनल पर भी मदव चलाया गया है, इसके मालब पब्लिक नजर में तब मीडिया भी भी फेक निकला, तब क्या बना चेते हूं? हम सब को बेवकूफ बनाया, मैं यही तो कह रही हूं कि क्या खानून किसी को भी इस बात की इजाज़त देता है कि वो अपने वेरिफाइड सोशल मीडिया अकाउंट से एक जूटी खबर दुनिया के सामने रखे, बिलकुल नहीं, यह खनत है, यह जुर्म है, आपने जु आपने जूटी जानकारी दी तमाम दुनिया वालों को, आपने बताया कि आपका निधन हो गया, तो इस पर कोई करवाई होना चेकर कोई और भी एक्टर कर सकता है, जैसे उसने किया है, बिलकुल आने वाले समय में आप देखेंगे कि देश भर में अलग-अलग लोग P.I. आपके सावन मुनावर परोप्य और भी अलग-अलग सेलिवेटी इसने कल अपना दुप जाता है था, सोचल मीडिया पर अलग साइट और आज उन्होंने पिर कुछ अलग करिके से कंडेंग डालकर वो यह बताया कि पुनम पांडे ना मार साथ मजा आपके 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 अरे मैं क्यारी हो ना हाथ पर मेरे ऐसे काम रहे थे कल देखे होनम पांडे मेरी सगी नहीं है लेकिन हम एक ही इंडस्ट्री के हैं और जब किसी कॉली का अच्छानक से निधन होता है तो जटका नगता है ऐसा लगता है कि अरे कैसे कब